आज हम बनाएँगे ढेर सारी परतों वाला चिली गार्लिक lachha paratha. बनाना बिल्कुल आसान है। जब भी हम इस तरह के पराठे बनाते हैं तो हमें थोड़ा सा डर लगता है, यार बनेगा नहीं बनेगा, कैसे बनेगा या फिर वेस्ट होगा। लेकिन बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। आप मेरे बनाए हुए तरीके से बनाइए, बहुत ही आसानी से बनने वाला है। और आप देख सकते हो कितनी सारी इसकी लेयर्स निकली है कि हम गिन भी नहीं पा रहे। बहुत ही खस्ता बनता है, क्रिस्पी बनता है और बनाने में बिल्कुल आसान है, झट से बन जाता है। और ये हमने बनाया है गेहूँ के आटे से। हेलो फ्रेंड्स, मैं किरण और Kiran Recipe में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फटाफट हम अपनी रेसिपी की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है गेहूँ का आटा। तो एक बड़ा कप मैंने गेहूँ का आटा लिया है और एक बड़ा कप हम लेंगे मैदा। अगर आप गेहूँ के आटे से ही बना सकते हैं या फिर मैदे से ही बना सकते हैं। थोड़ा सा इसमें हम डाल देंगे नमक और नमक को हम आटे में अच्छे से मिला देंगे ताकि नमक हर जगह अच्छे से मिक्स हो जाए। इसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे और आटे को अच्छे से गूंद लेंगे। तो पानी एकदम से नहीं डालना है, हमें धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा पानी डालना है। पानी डाल के हम इस आटे को अच्छे से गूंद लेंगे। आप चाहे तो सिर्फ गेहूँ के आटे से ही बना सकते हैं। तो आटा यहाँ पे मैंने गूंद लिया है। तो अब क्या करेंगे, एक से डेढ़ मिनट तक, डेढ़ मिनट तक हम इसे हाथ से अच्छी तरह मसल लेंगे ताकि अच्छा सा नरम हो जाए। इस तरह के जब हम पराठे बनाते हैं तो आटा एकदम हमें सॉफ्ट चाहिए, इसलिए एक से डेढ़ मिनट तक हम इसे अच्छे से मसल लेंगे, हाथ से चिकना करेंगे। फिर हम इसके ऊपर लगा देंगे थोड़ा सा घी। घी हम चारों तरफ लगा देंगे अच्छे से और फिर इस आटे को हम ढक के रख देंगे 20 मिनट के लिए ताकि हमारा आटा अच्छे से सेट हो जाए। तो 20 मिनट हम ढक के रखेंगे। 20 मिनट बाद फिर से हम एक बार इसको और हाथ से मसल लेंगे और हाथ से चिकना करेंगे। 20 मिनट रखने के बाद आप देख सकते हैं आटा हमारा कितना नरम हो गया। और इस तरह पराठे के लिए आटा बिल्कुल हमें नरम चाहिए, बिल्कुल सख्त आटा नहीं चाहिए। तो आटा हमारे यहाँ बिल्कुल बनके तैयार है। तो अब हम इसके बना लेते हैं पेड़े। तो जितने बन सकते हैं उतने बड़े। ये थोड़ा पराठा lachha paratha है तो थोड़े हमें बड़े ही बनाने होंगे। तो यहाँ पे मैंने पांच पेड़े बनाए हैं, आप देख सकते हैं। हाथ से हाथ में लेंगे एक पेड़े को, उसको अच्छा सा हाथ से मसल लेंगे और अंदर से दबाते हुए उसको पैक कर लेंगे। देखिए इस तरह हमें हाथ से दबाते हुए इसको अच्छे से पैक करना है और इसका एक अच्छा सा सॉफ्ट, बिल्कुल सॉफ्ट ऐसा पेड़ा बनाना है। तो दूसरा भी हम ऐसे ही बना लेंगे, थोड़ा सा हाथ से उसको चिकना करेंगे और अंदर से दबाते हुए इसका, इसको पूरी तरह पैक कर लेंगे और इसको इसका अच्छा सा पेड़ा बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने पांच पेड़े बनाए हैं, आप देख सकते हैं। अब क्या करेंगे, इसके ऊपर हम लगा देंगे थोड़ा सा घी। घी को अच्छी तरह पे, अच्छी तरह हम फैला लेंगे और इसे भी हम ढक के रख देंगे 10 मिनट के लिए।
तो इसे हमें दस मिनट के लिए ढक के रखना है। दस मिनट बाद हम फिर दोबारा इसका ढक्कन निकालेंगे, एक पेड़ा लेंगे हाथ में और दोबारा फिर हाथ से इसको थोड़ा सा हम चिकना करेंगे। अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर इसको हाथ से हम थोड़ा सा फैला लेंगे। जितना आप आप हाथ से इसको फैला सकते हैं फैला लें, लंबा करें। फिर हम इसके ऊपर लगा देंगे आटा। तो आटा मैंने यहाँ पे चावल का आटा लगाया है। चावल का आटा क्यों लगाइए मैं आपको बाद में बताऊंगी। तो चावल का आटा लगा के हमें इसके, इसको हल्के से प्रेस करके बढ़ाना है। फिर हम इसको बेल लेंगे, जैसे हम अपनी चपाती बेलते हैं नॉर्मल चपाती, वैसे ही हमें इसके, इसे बेलनी है। तो आप चपाती जितनी बड़ी बना सकते हैं उतनी बड़ी आप चपाती बनाएं, पतली बनाएं, जाड़ी बनाएं, कैसी भी चलेगी, लेकिन आप जितनी बड़ी बना सकते हैं आप उतनी बड़ी बनाइए। ऊपर से हम घी लगा देंगे। घी हमें थोड़ा सा ज़्यादा लगाना है, घी या बटर जो भी आपको पसंद हो वो आप लगाइए। तो अब मैं घी को हाथ से ऐसे फैला रही हूँ ताकि चपाती को अच्छी तरह घी लग जाए और हर जगह लगनी चाहिए, बिल्कुल कोई भी जगह छुटनी नहीं चाहिए। फिर इसके ऊपर हम डाल देंगे लहसुन बारीक कटा हुआ। तो लहसुन को मैंने बारीक बारीक काट लिया है, तो लहसुन डाल देंगे ऊपर से हम। फिर थोड़ा सा हरी मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा हम डाल देंगे हरा धनिया और फिर हम इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ी सी चिली फ्लेक्स। और अब हम क्या करेंगे, इसे चाकू से हम कट करेंगे। तो पतला पतला हमें कट करना है, जितना पतला हमें कर सकते हैं उतना पतला कट करना है, क्योंकि जितना हम पतला कट करेंगे उतनी हमारी लेयर्स आएगी। तो चाकू से हम इसे कट कर लेते हैं। देखिए कितना आसान तरीका है lachha paratha बने, बनाने का। और इस तरीके से आप बनाइए, ढेर सारी परतें निकलेगी, बहुत ही बढ़िया बनता है ये lachha paratha और बनाना बिल्कुल आसान है। मैं बिल्कुल आसान तरीके से आपको lachha paratha कैसे बनाते हैं वो बता रही हूँ और आप इस तरह इस तरह ज़रूर बनाइए घर में। तो यहाँ पे मैंने ऐसे पूरी तरह से काट लिया, आप देख सकते हो। जितना पतला आप काट सकते हो उतना पतला आप इसे काटें। अब हमें क्या करना है, इसे पूरा इकट्ठा करना है। तो किसी भी चम्मच चम्मच के सहायता से या आप किसी चाकू से आ, हमें इसे पूरा इकट्ठा करना है, पूरा एक जगह लाना है। कोई भी चम्मच लीजिए या फिर कोई चाकू लीजिए, उससे आप इसे पूरा एक जगह पर लेके आना है। और आप देख रहे हो कितनी सारी लेयर्स अभी से दिख रही है, ये बनने के बाद तो और भी दिखेगी। अब हम क्या करेंगे, इसे हाथ में लेंगे और जितना आप इसको लंबा कर सकते हैं करें। हल्का सा हाथ से हमें इसे दबाने, ज़्यादा ज़ोर से हमें दबाना नहीं है। हल्का सा प्रेस करते हुए इसे हमें जितना हम लंबा कर सकते उतना हमें इसे लंबा करना है। तो हल्के हल्के हाथ से हम इसे थोड़ा सा लंबा कर लेंगे।
और फिर हम इसका एक पेड़ा बना लेंगे दोबारा। तो देखिए इस तरह फोल्ड करते होते राउंड राउंड करते हुए हमें इसका गोल ऐसे पेड़ा बनाना है और बिल्कुल आसानी से होता है, कोई भी दिक्कत नहीं आती बनाने में, आसानी से बन जाता है। तो इसी तरह हम फोल्ड करके इसको राउंड में कर, राउंड में कर देंगे और जो साइड का है उसे हम अंदर दबा लेंगे। अब हम इसको क्या करेंगे, थोड़ा सा हाथ से प्रेस करके लंबा करना है, बड़ा बनाना है। अगर आप चाहे तो इसे हाथ से ही बना सकते हैं या फिर आप बेलन से भी बेल सकते हैं। ऊपर से मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाल दिया और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल दिए। हाथ से प्रेस करके इसे हमें थोड़ा सा राउंड शेप में लाना है। हल्के हाथ से दबाने है, बिल्कुल ज़्यादा ज़ोर नहीं देना है। फिर हम इसके ऊपर थोड़ा सा चावल का आटा डाल देंगे दोनों साइड से और इसे हम हल्के हाथ से बिल्कुल बेलेंगे। और ज़्यादा बड़ा नहीं बनाना है, मीडियम साइज़ का ही बनाना है, क्योंकि ये जो लच्छे पराठे रहते हैं ये ज़्यादा बड़े नहीं रहते, मीडियम साइज़ के ही रहते हैं। तो अगर हाथ से आप कर सकते हैं तो आप इसे हाथ से ही कर से कीजिए या फिर आप इसे बेलन से भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे बेलन से ये बेल रही हूँ, बिल्कुल हल्के हाथ से हमें बेलना है, ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, ज़्यादा ज़ोर नहीं लगाना है। बिल्कुल हल्के हल्के हाथ से हमें इसे अच्छे अच्छे से राउंड शेप में हमें इसे बेलना है। तो यहाँ पे हमारा पराठा बिल्कुल अच्छी तरह तैयार हो गया। अभी हम इसको सेक लेंगे। तो तवा मैंने पहले से गैस पे रखा था गरम करने के लिए, तवे पे हम डाल देंगे ये पराठा। गैस को हम मीडियम रखेंगे और मीडियम गैस पे इसे डेढ़ से दो मिनट हम पकने देंगे अच्छे से। गैस ना कम रखना है ना बढ़ाना है, मीडियम गैस पे हम इसे अच्छे से सेकने देंगे डेढ़ से दो मिनट तक। फिर हम इसे पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। अब क्या करेंगे, ऊपर हम डाल देंगे घी, घी या बटर जो भी आपको पसंद हो वो आप डालें। और ऐसे घी और बटर डालने में कंजूसी ना करें, क्योंकि इस तरह का, इस तरह के जो पराठे रहते हैं हम कभी कभार ही बनाते हैं और इतना घी और इतना बटर हम हमेशा तो खाते ही नहीं, कभी कभार ही खाते। तो घी या बटर लगाने में बिल्कुल कंजूसी ना करें। इससे क्या होता है, हमारा जो पराठा है वो टेस्टी तो होता है और बहुत अच्छा से खस्ता भी बनता है। तो बढ़िया सा घी लगाए और दोनों साइड से अच्छी तरह आप इसे सेक लीजिए। तो चावल का आटा मैंने क्यों लगाया, चावल के आटे से हमारा आट, हमारा जो पराठा है वो बहुत ही क्रिस्पी बनता है, इसलिए मैंने चावल का आटा लगाया। तो इस पराठे को हम दोनों साइड से अलट पलट करके सेक लेंगे और आप देखिए कितने बढ़िया लेयर्स देख रहे हैं इसे। ये बनने के बाद तो और दिखेंगे। तो यहाँ पे हम, हमारा जो पराठा है वो बिल्कुल बनके तैयार है। बढ़िया सा घी लगाए, आप घी बटर कोई भी लगा सकते हो। अब हम इसको निकाल लेंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हो कितनी सारी लेयर्स पराठे की दिख रही है। मैं आपको पास से दिखाती हूँ, देखिए कितनी लेयर्स दिख रही है और कितना क्रिस्पी बनाए क्रिस्पी बनाए और खस्ता बनाए और टेस्ट तो लाजवाब है इसकी। उसकी जो लहसुन की टेस्ट आती है वो बहुत बढ़िया आती है और कितनी सारी परतें आई है, हम गिन भी नहीं सकते, इतनी सारी परतें आई है, आप देख रहे होंगे। और कितना आसान तरीके से बनाई है तो आप भी इसे ज़रूर बनाइए।